Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. चलिए तो फिर इस वीडियो में हम पढ़ने वाले एक और बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक आपके एग्जाम की व्यू से। जब भी हम बात करें किसी भी शिक्षक भर्ती एग्जाम का, टेट एग्जाम का, तो NCF 2005 से रिलेटेड जो मुद्दे होते हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आपने अक्सर देखा होगा अगर आप इस तरह के एग्जाम्स और कभी दिलाए होंगे तो। तो देखिए, इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं ना, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को इस वीडियो में लास्ट तक हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए और अगर चैनल में न्यू है हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपको शिक्षक भर्ती की तैयारी करवा रहे हैं और वो भी फ्री तैयारी करवा रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले चर्चा करते हैं कि NCF 2005 एक्चुअल में है क्या। तो देखो, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 नाम से ही क्लियर हो रहा है आपको। नेशनल करिकुलम, करिकुलम मीन्स क्या होता है, पाठ्यचर्या, ठीक है। 2005 2005 में ना राष्ट्रीय पाठ्यचर्या के रूपरेखा तय किया गया था। ये बताया गया था कि हमारे देश में जो स्कूलों में पाठ्यचर्या है, जो करिकुलम है, वो किस तरह से होगा, किस तरह से जो शिक्षा व्यवस्था है वो संचालित होगी। तो ये जो पूरा इससे रिलेटेड जो रूल्स और रेगुलेशंस है उसको बोल दिया गया NCF 2005, ठीक है। चलिए आगे और देख लेते हैं इनसे रिलेटेड चीजें। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 एक ऐसा दस्तावेज है, ठीक है, वो एक तरह का एक, एक दस्ता, दस्तावेज क्यों बोला गया है, क्योंकि क्योंकि सारे रूल्स और रेगुलेशंस को एक दस्तावेज में लिख के रखा गया है, है ना। जैसा कि हमारा संविधान है, संविधान क्या है, लिखित संविधान है, एक बुक है, है ना, उसमें सारे नियमों को लिखा गया है। तो उसी तरह से एनसीएफ क्या है, एनसीएफ है आ, या नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क क्या है, एक तरह का दस्तावेज है जिसमें हमारे पाठ्यक्रम से रिलेटेड सारे चीज़ों को क्या क्या होनी चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, उसको ना लिखा गया है। तो वो हो गया इसका बेसिक कॉन्सेप्ट। आगे देखो, इसमें ऐसे विषयों पर चर्चा की गई है कि बालकों को क्या और किस प्रकार से पढ़ाया जाना चाहिए। मेन क्या है इस पॉइंट का NCF 2005 का, कि इसमें इस विषय पर बात हुई है कि बालकों को ना क्या पढ़ाना चाहिए, क्या नहीं पढ़ाना चाहिए, या कैसे कराना चाहिए, कैसे अच्छी शिक्षा दी जानी चाहिए, ठीक है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 की उत्पत्ति रविंद्रनाथ टैगोर के सभ्यता और प्रगति नामक निबंध से हुआ है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट ये आप याद रखेंगे कि NCF 2005 की ना उत्पत्ति कहाँ से हुई है, रविंद्रनाथ टैगोर के सभ्यता और प्रगति नामक एक निबंध से हुई है, ठीक है। रविंद्रनाथ टैगोर की एक निबंध है सभ्यता और प्रगति नाम का, उनसे NCF 2005 का एक विचार आया और वहां से उनकी उत्पत्ति हुई। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आप याद रखेंगे। आगे देखिए, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार स्कूली शिक्षा पाठ्य पुस्तक केंद्रित न होकर बाल केंद्रित होनी चाहिए। NCF 2005 के अनुसार जो स्कूली शिक्षा है वो पुस्तक केंद्रित नहीं होगा, है ना, वो कैसा होगा, बाल केंद्रित। बाल केंद्रित मतलब आप समझ रहे हैं ना कि जो भी उसमें पाठ्यक्रम या जो भी उसमें चीजें दी गई है ना, वो ऐसा हो जो बालकों को रुचिकर लगे, ठीक है, बालकों को क्या लगे, इंटरेस्टेड लगे, ठीक है। तो ये हो गई एक इंपॉर्टेंट बात इनसे रिलेटेड। आगे और देख लीजिए, इसमें राष्ट्रीय राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 का अनुवाद संविधान की आठवीं अनुसूची में किया गया है, ठीक है। इस लोगों को पता होगा कि संविधान की आठवीं अनुसूची में संविधान की आठवीं अनुसूची में ना हमारी जितनी भी भाषाएं हैं, 22 भाषाओं के बारे में वर्णन किया गया है, ठीक है। तो उसमें जो राष्ट्रीय पाठ्यक्रम का जो रूपरेखा है उसका अनुवाद भी किया गया है। ठीक, आगे देखिए, NCF 2005 को प्रोफेसर यशपाल की अध्यक्षता में तैयार किया गया था। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्रोफेसर यशपाल की। अच्छा, एग्जाम में कई बार पूछे जा चुके हैं और कभी भी पूछे जा सकते हैं कि NCF 2005 है ना, वो उसकी उसको किसकी अध्यक्षता में तैयार किया गया था, तो आप याद रखेंगे यशपाल, प्रोफेसर यशपाल की अध्यक्षता में। चलिए आगे चल देते हैं। अब इसमें राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के ना मार्गदर्शी सिद्धांत, मतलब कुछ जरूरी जो थ्योरीज है, जरूरी जो प्रिंसिपल सिद्धांत है इनसे रिलेटेड वो देख लेते हैं, जो कि एग्जाम्स के व्यू से इंपॉर्टेंट है, है ना। पहली पॉइंट, ज्ञान को स्कूल के बाहरी जीवन से जोड़ा जाए। देखिए हम हम अक्सर देखने देखते हैं कि स्कूल में ना जो पठन पाठन की प्रक्रिया है वो वो क्लासरूम तक ही सीमित हो जाती है। ठीक है, जो भी चीज़ें बताना है बच्चों को, जो भी चीज़ें सिखाना है, पुस्तक लीजिए, पुस्तक और क्लास, बस यहाँ तक सीमित रह जाती। तो ये नहीं होना चाहिए। कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा क्लासरूम है या जो शिक्षा है उसको बाहरी जीवन से, स्कूल के बाहर की चीज़ों से जोड़कर पढ़ाओ। इससे क्या होगा, बच्चे ना बहुत ही आसानी से चीज़ों को सीखते हैं अगर उनको उनके आ, उनके दैनिक जीवन से चीज़ों को जोड़कर पढ़ाया या बताया जाए तो। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट था जिसको NCF 2005 में स्थान दिया गया है। ठीक, दूसरा, पढ़ाई को रटंत प्रणाली से मुक्त किया जाए, बहुत ही जरूरी चीज़ है। अक्सर हमको देखने को मिलता था पहले कि पढ़ाई में ना रटने की बहुत ही बड़ी एक स्थान थी, है ना, इसको रट लो, इसको याद कर लो, ऐसा वाला कॉन्सेप्ट पहले चलता था। ठीक, रोट मेमोराइजेशन जिसको बोलते हैं। लेकिन ना ये आ, ये पाया गया कि रटंत जो प्रणाली है ना वो ज़्यादा अच्छा और उतना ज़्यादा कारगर सिस्टम नहीं है स्टडी में, क्योंकि रटे हुए जो चीज़ होते हैं ना एक समय के बाद उनको भुला दिया जाता है। तो रटना सिर्फ किस चीज़ के लिए हो, सीमित हो जाता है, परीक्षा तक ही सीमित हो जाता है। एक व्यवहार में अगर देखो, शिक्षा का उद्देश्य क्या है, परीक्षा पास करना नहीं है, बल्कि व्यवहारिक ज्ञान प्राप्त करना है। और जो भविष्य में या फ्यूचर में अगर हम पढ़े लिखे हैं तो हमारी जो व्यवहारिक कौशलता है वो हम में दिखनी चाहिए, या हम उस स्टडी के बेस पर कुछ कर पाए, ये हमारा मेन उद्देश्य होता है। तो रटने तक की चीज़ें उसमें नहीं हो पाती सफल, है ना। तो इस कारण से जो पढ़ाई को रटन से मुक्त किया जाए, ये NCF 2005 का एक विशेष मार्गदर्शी सिद्धांत रहा है। अगला देखिए, पाठ्य पाठ्यचर्या पाठ्य पुस्तक केंद्रित न हो। जो जो करिकुलम दिया जाए बच्चों को, ठीक है, वो ना पाठ्य पुस्तक केंद्रित ना हो, पुस्तक केंद्रित ना हो या टीचर केंद्रित ना हो, बल्कि बालक केंद्रित हो। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट बोला गया, बालक केंद्रित। जैसे हमने ऊपर देखा कि बालकों को रुचिकर लगनी चाहिए, ऐसा होनी चाहिए, मतलब बालकों के इंटरेस्ट को ध्यान में रखकर पाठ्यक्रम या पाठ्यचर्या बनाया जाना चाहिए। ठीक, अगला देखिए, विद्यालय में दी जाने वाली शिक्षा को विभिन्न प्रकार की गतिविधि, एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग होनी चाहिए। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसका आजकल बहुत ही अच्छे से फॉलो किया जा रहा है। लगभग सभी गवर्नमेंट या सभी एजुकेशनल जो डिपार्टमेंट है वो ये फॉलो चीज़ें, इस चीज़ों को फॉलो कर रही है कि जो टीचिंग है ना वो एक्टिविटी बेस्ड टीचिंग अब हो। ठीक है, क्योंकि मॉडर्नाइजेशन, जब भी हम ना मॉडर्न टीचिंग सिस्टम की बात करते हैं, आधुनिक शिक्षा प्रणाली की बात करते हैं, तो वहाँ पर एक्टिविटी का बहुत ही ज़्यादा हमको बड़ा रोल देखने को मिलता है। ठीक, तो ये तो हो गया अगला पॉइंट। चलिए हम आगे चलते हैं। राष्ट्रीय मूल्यों के प्रति आस्थावान विद्यार्थी तैयार किए जाए। पर क्या लिखा गया है, जो पढ़ा रहे हैं अगर हम बच्चों को ना, तो हमारी जो पढ़ाई है, हमारी जो टीचिंग है या शिक्षा ऐसी होनी चाहिए कि ऐसे विद्यार्थी तैयार करें जो अपने देश का रिस्पेक्ट करे, अपने देश के प्रति अपने राष्ट्रीय मूल्यों का जिसमें पुट हो या जिसमें राष्ट्रीय मूल्यों का भावना हो। ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए सारे जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको देखने को मिलेंगे ना, उसको एक कॉपी में आप नोट करके रख सकते हैं ताकि उसको एग्जाम के टाइम में एक बार और अच्छे से देख पाए। ठीक है, देखो अगला देखिए, NCF 2005 का निर्माण एनसीईआरटी द्वारा किया गया था। इसको पूर्ण करने का निर्देशक प्रोफेसर कृष्ण कुमार के नेतृत्व में किया गया तथा इसका प्रमुख लक्ष्य क्या था, आत्मज्ञान, विद्यार्थियों को अलग अलग अनुभवों का अवसर देकर उन्हें स्वयं ज्ञान की प्राप्ति करनी होगी। मतलब जो NCF 2005 था वो उसका निर्माण इसके निर्देशन में किया गया प्रोफेसर कृष्ण कुमार के, उसके अध्यक्ष दूसरे थे यशपाल प्रोफेसर थे, वो हमने देखा था। NCF 2005 का निर्माण की बात हो रही है अभी, है ना। इसका प्रमुख उद्देश्य क्या था, प्रमुख लक्ष्य क्या था कि विद्यार्थियों को आत्मज्ञान की प्राप्ति हो, उसे अलग अलग अनुभव देकर ना उनको आत्मज्ञान की अनुभूति कराया जाए। ठीक है, स्वयं की ज्ञान, क्योंकि देखो आत्मज्ञान ना एक बहुत बड़ी चीज़ होती है। अगर किसी पर्सन को, किसी बच्चे को आत्मज्ञान की प्राप्ति हो जाती है, मतलब वो समझ जाते हैं कि वो है क्या, तो उनसे वो लगभग हर एक उन चीज़ों को कर सकता है जो जिन चीज़ों को करने का उनमें क्षमता है। देखिए क्षमताएं अपार होती है किसी भी बच्चे के पास, ठीक है, उनको सही दिशा और दशा देने की ज़रूरत होती है। अगर उनको सही डायरेक्शन मिल जाता है, अगर उनको अपनी क्षमताओं का ज्ञान हो जाता है, ठीक है, तो बिल्कुल वो क्या कर लेते हैं, सारी चीज़ों को खुद से हासिल कर लेते हैं। तो आत्मज्ञान का बोध कराना किसी को बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। जैसे हनुमान जी को आत्मज्ञान का बोध कराया गया था, फिर उसने बड़े बड़े काम कर दिए थे, है ना, रामायण में आप देखे होंगे। चलिए आगे चलेंगे। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या के रूपरेखा 2005 के अनुसार हर विद्यार्थी की अपनी क्षमता होते हैं, जो हर विद्यार्थियों को उसके व्यक्त करने का, उसे व्यक्त करने का अवसर प्रदान किया जाना चाहिए। अच्छा, वही बात जैसे कि हमने अभी डिस्कस किया, हर एक विद्यार्थी ऐसे होती है जिसमें कुछ ना कुछ हिडन टैलेंट्स, कुछ ना कुछ क्षमताएं होती है, विशेष क्षमताएं होती है हर एक विद्यार्थियों में। बशर्ते उनको क्या करना चाहिए, उनको ना अपने उस टैलेंट को व्यक्त करने का, शो करने का एक मौका दिया जाना चाहिए। तो NCF 2005 जो है ना, वो इसी चीज़ को के ऊपर बल देता है कि जिस भी बच्चे में जो भी क्षमताएं हैं उसको आगे लाने का उसको मौका दो, अपने टैलेंट को निखारने का उनको मौका दो। ठीक है, अगला चलेंगे, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या के रूपरेखा 2005 के प्रमुख सुझाव आप देख लेते हैं कि क्या क्या प्रमुख सुझाव रहा है। पहला, किसी भी प्रकार की सूचना को ज्ञान मानने से बच। अरे देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात। अक्सर हम ये देख लेते हैं कि कहीं से कोई भी चीज़ हमको मिल रही है ना, कहीं से भी, तो हम ये मान लेते हैं कि ये सही है। ठीक है, मतलब ज्ञान मान लिया, ज्ञान मान मतलब हम हम ये मान लेंगे कि हमको उसकी जानकारी है। लेकिन यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट बात बोला गया है कि भाई कहीं से कुछ भी मिल रहा है उसको ज्ञान मानने से बचा जाए।
ठीक है, एक ऑथेंटिक सोर्स से ही अगर आपको कुछ मिल रहा है तो भी उस तो ही उस चीज़ को ग्रहण करिए। अगर बिना किसी ऑथेंटिक सोर्स के ना, बिना किसी ऑथेंटिक सोर्स के किसी भी चीज़ को सही मानकर मत बैठिए। एक बार उसकी सत्यता का जांच करिए अपने बेस पर, अपने लेवल पर, और उसके बाद ही उसको सही मानिए। ठीक है, तो अच्छा, इसी पर तो यही बात विद्यार्थियों के मामले में भी हो गया है ना। विद्यार्थियों को दी जाने वाली शिक्षा में शिक्षण सूत्र जैसे ज्ञात से अज्ञात की ओर को पालन किया जाए। ठीक, जब भी टीचिंग करा रहे हैं तो ज्ञात से अज्ञात, पहले जो जान रहे हैं ना बच्चे उनके बारे में चर्चा करो, ज्ञात चीज़ों की चर्चा करो, उसके बाद ना जे जो चीज़ें उन लोग नहीं जानते उस उसके तरफ चलो। इसी को बोला जाता है ज्ञात से अज्ञात की ओर। ये एक शिक्षण सूत्र है। अगला है मूर्त से अमूर्त की ओर आदि शिक्षण सूत्रों का अधिक से अधिक प्रयोग किया जाए। मूर्त से देखो, प्राइमरी लेवल या एलिमेंट्री एजुकेशन की अगर हम बात करते हैं, प्रारंभिक शिक्षा की, क्लास वन से लेकर एट तक में, तो बच्चों में ना अमूर्त चिंतन की शक्ति थोड़ा सा कम होती है, आप लोग पढ़े होंगे। ठीक है, अमूर्त चिंतन की जो शक्ति है वो किशोरावस्था के बाद आता है, किशोरावस्था में, लेकिन बाल्यावस्था में चिंतन उन लोग करते हैं। तो मूर्त से अमूर्त की ओर होना चाहिए। पहले ना ऐसी चीज़ों के बारे में बच्चों को पढ़ाओ जो दिख रहा है उन लोगों को। मूर्त मतलब जो मूर्त रूप में उन लोगों को दिख रहा हो, जिसका आकार, शेप, साइज हो। अगर हम पढ़ा रहे हैं हम पढ़ा रहे हैं फ्रूट्स के बारे में, फलों के बारे में, तो फलों को मूर्त रूप में दिखाओ उसको, उसका प्लास्टिक शेप्स वगैरह दिखा दो। अक्सर हमको देखने को मिलता है प्राइमरी सेक्शंस में ये सारी चीज़ें होती है, है ना, आ, किसी भी चीज़ से रिलेटेड, जैसे फ्रूट्स वगैरह के मॉडल हो गए, ये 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 सारी चीज़ें हो गए। तो मूर्त से अमूर्त की ओर शिक्षण व्यवस्था होनी चाहिए। सजा व पुरस्कार की भावना को सीमित रूप में प्रयोग किया जाए। अच्छा, अब तो बिल्कुल भी नहीं है, ये है कि दंडित नहीं किया जाना है बिल्कुल भी बच्चों को। ठीक, पुरस्कार और सजा जो भी है, इस इसकी जो भावना बच्चों में जगानी है कि भाई ऐसा करेंगे तो हमको हमको सजा मिल सकती है, या तो ऐसा करेंगे तो हमको पुरस्कृत किया जा सकता है, उसकी जो भावना है बच्चों में वो सीमित रूप में प्रयोग किया जाए। ठीक है, एकदम ज़्यादा बच्चों को ये भी नहीं डरा के रखना है कि तुमको ये ऐसा करोगे तो दंडित किया जा सकता है। डर मुक्त वातावरण होनी चाहिए अब तो शिक्षा व्यवस्था में, ऐसा आप लोग देखे होंगे, तो भय मुक्त वातावरण। ठीक है, तो इसकी जो व्यवस्था है वो भी सीमित रूप में होनी चाहिए, नहीं के बराबर होनी चाहिए। ठीक है, अगला देखिए, सशैक्षिक गतिविधियों में बच्चों के अभिभावकों को भी जोड़ा जाए। देखो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी देखो, अब ना शिक्षा व्यवस्था ऐसा हो गया जिसमें पेरेंट्स का बहुत बड़ा रोल हो गया। ठीक है, अभिभावकों का बहुत बड़ा रोल हो गया। एसएमसी के बारे में आप सुने होंगे, ठीक है, शाला प्रबंधन समिति, स्कूल की लगभग सभी गतिविधियों में इसका महत्वपूर्ण योगदान होता है। तो ये बोला गया है NCF 2005 के अनुसार कि सिखाने की जो प्रक्रिया है उसमें अभिभावकों को भी जोड़ो और जो भी गतिविधियां हो रही है उसमें पालकों को भी शामिल करो। इससे क्या होता है, बच्चे थोड़ा सा मोटिवेट होते हैं और सीखने के लिए प्रोत्साहित होते हैं। ठीक है, अगला अगला पॉइंट देखिए, NCF 2005 बिना बोझ के शिक्षा पर जोर दे, जोर देता है। बिना बोझ की शिक्षा कैसे? पहले हम देखते थे कि बड़े बड़े जो बैग्स लेके चलते थे बच्चे, बहुत सारे बुक्स, किताबें, ये सारी चीज़ें। अब ना बस्तर रहित या बैगलेस एजुकेशन के बारे में आप सुने होंगे, बैगलेस एजुकेशन।
ठीक है, बहुत सारी जगहों में ऐसा व्यवस्था किया गया है कि बच्चे ना, बच्चों को इस घर से बैग लेके जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, जबकि सारी व्यवस्था स्कूलों में ही प्रदान किया जाता है। जो भी उनके पढ़ने के बुक्स है, कॉपी है, कुछ ज़रूरी नोटबुक्स वगैरह बस ले जा सकते हैं, बाकी बस्तर की, बाकी जो बैग का जो उनका वजन है उसको कम किया जाने पर विशेष जोर दिया गया, बैगलेस एजुकेशन। ठीक है, उसी को बोला जाता है बिना बोझ की शिक्षा। याद रखना कभी भी यार, बिना बोझ की शिक्षा से आप क्या समझते हैं, तो बिना बोझ की शिक्षा मतलब बैगलेस एजुकेशन। अच्छा, ये तो हो गया। एक और चीज़ बिना बोझ का शिक्षा, इससे एक और चीज़ देखा जा सकता है कि बर्डन जो होती है शिक्षा का, बर्डन मतलब बहुत सारी चीज़ों को बच्चों के ऊपर थोप दिया जाता है एक, एक ही बार में, है ना, तो वो नहीं होना चाहिए। थोड़ा सा बच्चों के मानसिक लेवल को भी समझे, उनके स्तर को भी समझे और उसके हिसाब से उनको वर्क दे। ठीक है, ज़्यादा बर्डन या ज़्यादा बोझ बच्चों पर ना हो, तो दोनों पॉइंट में लिया जा सकता है। एक तो बैग बैगलेस एजुकेशन सबसे पहली चीज़, ठीक है, उसके बाद बर्डनलेस एजुकेशन। अगला हम देखते हैं NCF 2005 के अकॉर्डिंग बच्चों को ना मातृभाषी में मातृभाषा में शिक्षा कार्य किया जाए। इसके ऊपर भी आजकल विशेष जोर दिया जा रहा है कि मातृभाषा में शिक्षण व्यवस्था होनी चाहिए। प्रारंभिक एजुकेशन का जो व्यवस्था है वो एलिमेंट्री एजुकेशन जो होती है 1 से 8 तक, उस उसमें ना मातृभाषा पर विशेष जोर दिया गया है। अब तो हम अगर छत्तीसगढ़ की बात करें तो हायर क्लासेस में भी एटलीस्ट वीक में एक बार, जो सीएम बघेल जी है उनके अनुसार कि वीक में एक बार क्या किया जाना चाहिए, मातृभाषा में शिक्षा व्यवस्था होनी चाहिए एटलीस्ट, चाहे जैसे आप इंग्लिश पढ़ा रहे हो, जो भी सब्जेक्ट पढ़ा रहे हो, तो इस तरह से मातृभाषा पर विशेष जोर दिया जा रहा है, जो कि अच्छी बात है। विशेष पाठ्यक्रम व मोटी किताबें शिक्षा प्रणाली को असफल बनाती है, इस बार पर जोर दिया गया NCF 2005 के अनुसार। सॉरी, विशाल पाठ्यक्रम, बहुत बड़ी बड़ी पाठ्यक्रम नहीं हो और मोटी मोटी किताबें, ये सब ज़्यादा यूजफुल नहीं होता। अगला देखो, मूल्यों को उपदेश देकर नहीं बल्कि वातावरण या एटमॉस्फेयर प्रदान कर कर स्थापित किया जाए। बच्चों को स्कूल से बाहर जीवन से तनाव मुक्त वातावरण प्रदान करना चाहिए। देखो, जो भी उपदेश या जो भी नैतिक मूल्यों का उपदेश हम देते हैं बच्चों को, मूल्यों के मूल्यों को सिर्फ क्लास में लेक्चर देकर नहीं बल्कि उनको एक एटमॉस्फेयर, माहौल प्रदान करें कि उनका मूल्यों का विकास हो, ये जरूरी है। बच्चों को जीवन के बाहर के बाहर के जीवन से तनाव मुक्त वातावरण प्रदान करें, है ना, ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अगला देखिए, जितने भी पॉइंट्स हम पढ़ रहे हैं ना एग्जाम में उनसे रिलेटेड कुछ भी चीज़ें पूछा जाता है, तो ये सारी चीज़ों को आप अच्छे से देखते रहिए। पुस्तकालय में बच्चों को स्वयं पुस्तक चुनने का अवसर दें। पुस्तकालय का व्यवस्था हो जहां पर बच्चे अपने रुचि के अकॉर्डिंग बुक्स चुने और उनको पढ़े। सांस्कृतिक कार्यक्रमों में मनोरंजन के स्थान पर सौंदर्य बोध को बढ़ावा दे। सांस्कृतिक कार्यक्रम में क्या करें, मनोरंजन मतलब इंटरेस्ट, जो उनके एंटरटेनमेंट है सिर्फ उसी पर ध्यान न दिया जाए, बल्कि सौंदर्य बोध बच्चों को कराए, सांस्कृतिक चीज़ों से थोड़ा सा जोड़े, कल्चर का से क्या कराए, परिचित कराए, और जो भी हमारे देश में जो चीज़ें चल रही हैं उनसे रिलेटेड भी चीज़ें कराएं सांस्कृतिक कार्यक्रमों में, ताकि बच्चे को इनसे रिलेटेड मॉरल डेवलपमेंट या तो इनसे रिलेटेड जो राष्ट्रीय भावना का विकास हमने देखा था वो विकसित हो सके। शिक्षकों को, टीचर्स में बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है, टीचिंग में वो बहुत सारे नवाचार किए जाते हैं, बहुत सारे नए नए चीज़ें कराई जाती है, तो वो भी शिक्षकों तक उसका जो भी संसाधन है, है ना, जिससे बच्चों को पढ़ा सके अच्छे से। हम TLM की जब बात करते हैं, है ना, TLM मतलब teacher learning teaching learning material, वो वो अगर ऐसी कुछ व्यवस्था है तो टीचर तक उसको यथाशीघ्र पहुंचाया जाए, जिससे उन लोग अपनी शिक्षण व्यवस्था को अच्छे से कर सके। अगला देखिए, मानसिक स्तर पर योग्यता के अनुसार पाठ्यक्रम का निर्धारण, शांति शिक्षा को बढ़ावा, महिलाओं के प्रति आदर एवं जिम्मेदारी का दृष्टिकोण। शिक्षण व्यवस्था या शिक्षण प्रणाली ऐसा हो हमारे देश में कि मानसिक स्तर की योग्य के अनुसार हो, जो जिस स्तर में बच्चे हैं ना उसके अकॉर्डिंग से आपका पाठ्यक्रम हो। शांति व्यवस्था को बढ़ावा दे ऐसा पाठ्यक्रम हो, बच्चे ऐसी चीज़ें पढ़े जिसको पढ़कर उनके मन में ना शांति वाली चीज़ें जगे, ऐसा उन लोगों को एजुकेशन मिले जो ना समाज में शांति व्यवस्था कायम रखने वाली चीज़ों को बढ़ाए या बढ़ावा दे। ऐसा चीज़ें ऐसा चीज़ें सिलेबस में ना हो जो उनकी उनको उग्र बनाए, उनको अशांत बनाए या उनको किसी भी तरह से भड़काए, ठीक है। ये इस चीज़ पर विशेष ध्यान दिया गया है। इसके साथ ही साथ महिलाओं के प्रति आदर और जिम्मेदारी का दृष्टिकोण बढ़े बच्चों में, ऐसी शिक्षा व्यवस्था या ऐसी सिलेबस या ऐसा करिकुलम होनी चाहिए, ठीक है। अगला है, समुदाय को मानवीय संसाधन के रूप में प्रयुक्त होने का अवसर दे। समुदाय को मानवीय संसाधन के रूप में प्रयुक्त होने का अवसर दे, ठीक है। विकसित करने की कार्यक्रम का आयोजन करना। विकसित करने की कार्यक्रम मतलब क्या, विकास, बच्चों में विकास की भावना बढ़े, बच्चे अपने विकास कर सके, ऐसे कार्यक्रमों का कुछ आयोजन हो। बालकों के चहुमुखी विकास पर आधारित पाठ्यक्रम हो, जैसे हम ऐसा पाठ्यक्रम हो जो उनके कंप्लीट डेवलपमेंट को बढ़ावा दे सके। चहुमुखी विकास मतलब कंप्लीट डेवलपमेंट, ठीक। सभी विद्यार्थियों हेतु समावेशी वातावरण तैयार करे, समावेशी वातावरण तैयार करे। सब जितने भी तरह के विद्यार्थी हैं, चाहे किसी भी स्तर के विद्यार्थी हो, ऐसा ऐसा एटमॉस्फेयर बनाओ, ऐसा व्यवस्था हो, ऐसा वातावरण हो कि सबका विकास हो, हो सके, सब पढ़े सब बढ़े वाला एक स्लोगो स्लोगन आप पढ़े ही होंगे, ठीक। चलिए अब आगे हम चलेंगे। NCF 2005 का प्रमुख सूत्र क्या है? बिना भार के अधिगम, ठीक है, लर्निंग विदाउट बर्डन, जैसे कि हमने पहले डिस्कस किया, बिना भार के अधिगम, ये इस पॉइंट को आप याद रखेंगे, लर्निंग विदाउट बर्डन। NCF 2005 में शिक्षक के प्रति दृष्टिकोण शिक्षक ज्ञान का स्रोत नहीं अपितु एक ऐसा सुगम करता है जो सूचना को अर्थ बोध में बदलने की प्रक्रिया में हेतु उपयोगी शिक्षा हेतु सहायक हो, ठीक है। जो कि देखो जो टीचर है, है ना, जो टीचर है वो ऐसी होनी चाहिए कि टीचर को एकदम से ऐसा ज्ञाता या पूरा ज्ञान देने वाले ना मानकर सुगम करता, जो भी ज्ञान सीखने सिखाने की जो प्रक्रिया है उसको आसान बनाने वाला होना चाहिए शिक्षक, ठीक है। शिक्षक क्या है, ज्ञान का स्रोत नहीं है। ऐसा नहीं कि शिक्षक के पास सारा ज्ञान भरा पड़ा है तो उसको लेना है, ऐसा नहीं, बल्कि शिक्षक एक ऐसा सुगम करता है, एक ऐसा माध्यम है, एक ऐसा मीडिएटर है जो ज्ञान और विद्यार्थियों के बीच की कड़ी है। ज्ञान को विद्यार्थियों से जोड़ने का काम करते हैं शिक्षक। ज्ञान को विद्यार्थियों तक पहुंचने में सरल या सुगम वातावरण प्रदान करते हैं शिक्षक। तो इस तरह से इस NCF 2005 में शिक्षक के प्रति दृष्टिकोण को समझाया गया है। ठीक, आगे देखिए, NCF 2005 में बच्चों के प्रति दृष्टिकोण, प्रत्येक बच्चों की सीखने की गति प्रकृति अलग होती है। बच्चे सक्रिय रूप से पूर्व ज्ञान एवं उपलब्ध सामग्री गतिविधियों के आधार पर अपने लिए अर्थ निर्माण करते हैं। ठीक है, हर एक बच्चा क्या होता है, हर एक बच्चों का दृष्टिकोण अलग होता है सीखने का, तो उनको वही वातावरण प्रदान किया जाए जिस वातावरण में जिस हिसाब से वो बच्चा सीखना चाह रहा है या उस कंफर्टेबल उसमें लग रहा है। आखिरी में हम देखेंगे कुछ विशेष बिंदु पर इस क्लास के लास्ट में। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 में रचनावाद मतलब कंस्ट्रक्टिविज्म की समझ प्राप्त होती है। ठीक है, रचनावाद की समझ प्राप्त होती है, ये याद रखेंगे। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार शिक्षक की भूमिका सुविधा फैसिलिटेटर। अच्छा, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, NCF 2005 के अनुसार शिक्षक की भूमिका कैसे होती है, जैसे कि हमने अभी ऊपर और डिस्कस किया कि भाई वो फैसिलिटेटर की भूमिका होती है, सुविधादाता, सुविधादाता बच्चों को सुविधा प्रदान करे सीखने में। किसमें सुविधा प्रदान करे? सीखने में। ठीक है, NCF का full form national curriculum framework. NCF 2005 के अनुसार अंग्रेजी सिखाने का प्रमुख उद्देश्य क्या है? मल्टीलिंगुअलिज्म, बहुभाषावाद को बढ़ावा देना है, मल्टीलिंगुअलिज्म। ठीक है, NCF 2005 ये मानता है कि बहुभाषावाद ना एक तरह का रिसोर्स है, हम हमको बहुभाषावादिता जो है मतलब अलग अलग भाषा बोलने वाले, बहु आपको पता है कि हमारे देश में कई तरह की भाषा बोलने वाले लोग हैं, तो इसको क्या, इसको हम क्या मान के चले, एक रिसोर्स, एक साधन के रूप में उपयोग करें अच्छे से अच्छा शिक्षा प्रदान करने के लिए। ठीक है, और लास्ट पॉइंट है NCF 2005 बल देता है करके सीखने पर, लर्न बाय डूइंग। ठीक है, लर्निंग बाय डूइंग, करके सीखना। किसी भी चीज़ को करना है तो उसको करके देखो, प्रैक्टिकली उसको सीखो, वो ज़्यादा अच्छा होता है। तो इस तरह से आ, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो NCF 2005 के व्यू से इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में इनसे रिलेटेड चीज़ें अक्सर पूछी जा सकती हैं और पूछे जाते हैं। तो आई होप कि सारे पॉइंट्स आपको अच्छे लगे होंगे और आपने अच्छे से सारी चीज़ों को सीखा होगा। चलिए तो फिर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट जरूर करिएगा। अगर अगर और अगर चैनल में न्यू है, चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल हमारा जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह से और भी आपको आगे हम सिखाते रहेंगे, समझाते रहेंगे और आपके आने वाले समय को, आपके एग्जाम को बहुत ही आसान और ईजी आपके लिए बनाते रहेंगे। मिलते हैं इसी तरह के और भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।